तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि स्टॉक मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है अवेयरनेस की। तो कई बार क्या होता है कि काफ़ी सारी खबरें हमें देखने को मिलती हैं, खबरों के आधार पर कई स्टॉक के अंदर अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिलती है और अच्छा खासा पैसा भी बनता हुआ नजर आता है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ हम लोग को जो सबसे ज़्यादा चीज़ फॉलो करनी है वो है अवेयरनेस की। तो यानी कि हम लोग को अवेयर रहना है कि किस तरह की एक्टिविटी इस समय बाज़ारों के अंदर देखने को मिल रही है। आपने देखा कि टोटल मार्केट गिरता हुआ नजर आया था ओमिक्रॉन की वजह से, सेंट्रल बैंक की नीतियों की वजह से मुद्रास्फीति के अंदर जो हम लोग को डिसबैलेंस की स्थिति देखने को मिल रही थी, तो टोटल मार्केट के अंदर गिरावट देखने को मिली। अगर आपको पहले से ही पता हो तो जो लोग अच्छे खासे मुनाफे के अंदर बैठे हुए हैं तो आप पहले से अपना माल वहाँ से निकाल सकते हैं और काफ़ी सारे निवेशकों ने नीचे के लेवल पर अच्छी खासी खरीदारी भी की। तो देखिए बाज़ार ऊपर गया तो वहाँ पे अच्छा खासा पैसा बन चुका है, काफ़ी सारे शेयर्स के अंदर हम लोग को तेज़ी भी देखने को मिल रही है। तो ये सारी चीज़ें हमें खैर बाज़ार के अंदर देखने को मिलती ही रहती हैं। तो इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और बात करेंगे वेदांता कंपनी की। वेदांता, वेदांता कंपनी के अंदर एक बड़ी खबर निकल कर आई है और आपको बताना चाहूँ कि वेदांता कंपनी अब लगभग 1000 करोड़ रुपए के कन्वर्टेबल डिबेंचर्स यहाँ पे इशू करते हुए नजर आ सकती है। तो ये जो कन्वर्टेबल डिबेंचर्स हैं ये एक शाखा के लिए या फिर हो सकता है कि एक से ज़्यादा शाखाओं के लिए यहाँ पे इशू करते हुए नजर आएँ। तो दोस्तों इसके लिए कंपनी ने एक बड़ा प्लान तैयार कर लिया है और कंपनी की बोर्ड मीटिंग होनी है 27 दिसंबर 2021 को। तो उसके अंदर बड़ा फैसला लिया जाएगा कि कब तक ये सारी चीज़ें हमें पूरी होती हुई नजर आएंगी और कितना टाइम पी-, टाइम पीरियड जो है इसके लिए लगने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी, secured, redeemable, non cumulative, non convertible debentures इसके अंदर देखने को मिलेंगे। तो टोटल लगभग 1000 करोड़ रुपीस के आसपास ये बैठ रहे हैं। तो दोस्तों जिस तरीके से खबर निकल कर आई है तो आगे आने वाले दिनों के अंदर आउटलुक पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों देखिए, आंख बंद करके किसी भी शेयर के अंदर निवेश करना बहुत बड़ी गलती हो सकती है, क्योंकि कंपनी के बारे में हम लोग को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब अगर सबसे पहले आप कंपनी का चार्ट पैटर्न देखें तो पिछले छः महीने के अंदर तो अब तक मल्टी बैगर रिटर्न आपके बने, धीरे धीरे करके लगातार स्टॉक ऊपर की तरफ रुख करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर आप इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखें तो अच्छी खासी गिरावट भी आपको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिली है और बराबर अच्छी खासी गिरावट, अच्छी खासी तेजी, गिरावट तेजी, तो यही सिलसिला पिछले कई सालों से इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा अवेयर रहने की भी ज़रूरत है, क्योंकि अच्छी खासी बढ़त हमें कंपनी के स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुकी है। तो अब अगर कभी इसके अंदर गिरावट देखने को मिले, क्या पता स्टॉक के अंदर लगातार गिरावट देखने को मिले, तो इसलिए कम से कम इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। देखिए यहाँ पे एक साथ एक ही प्राइस के आसपास बल्क में किए गए इन्वेस्टमेंट घातक हो सकता है, इसलिए कम से कम शेयर खरीदिएगा। और ओवरऑल स्टॉक मार्केट के अंदर हमेशा नीचे की तैयारी करके चलनी पड़ती है, तो इस शेयर के अंदर भी आपको नीचे की ही तैयारी करके चलनी पड़ेगी। अब देखिए बाजार के ज़्यादातर एनालिस्ट इस कंपनी के अंदर खरीदारी की राय देते हुए नजर आ रहे हैं। तो जानेंगे कि, कि आखिरकार इस कंपनी के अंदर ऐसा क्या चल रहा है कि खरीदारी की राय लगातार इस कंपनी के अंदर देते हुए नजर आ रहे हैं। और देखिए यहाँ पे जो फोरकास्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है 2022 का, वो भी काफ़ी ऊपर शो हो रहा है। यहाँ पे करंट प्राइस 342 का, और अगर हाई रेंज की बात करते हैं तो सात सौ पिछहत्तर रुपये तक के लेवल स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, लगभग 126% का अपसाइड मूवमेंट। अभी देखिए ये मौका है या धोखा है, ये तो आगे आने वाला वक्त बताने वाला है। इसी तरीके से अगर मीडियम रेंज की बात करेंगे तो तीन सौ अड़सठ रुपये तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, सात परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। और अगर लो रेंज की बात करें तो स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल सकती है, दो सौ तेईस रुपये के आसपास ये स्टॉक दिखाई दे सकता है। तो दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि करंट प्राइस पर खरीदारी करना क्या मौका साबित हो सकता है या फिर धोखा होने वाला है। तो यहाँ पे अगर पिछले कई सालों की स्थिति देखें तो कंपनी का जो रेवेन्यू था लगातार उसके अंदर हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। हाँ, 2021 की कुछ स्थिति संभलती हुई नजर आई थी, इसके अंदर तेजी देखने को मिली, यहाँ पे प्रॉफिट भी हम लोग को बढ़ता हुआ नजर आया था, लेकिन उससे पहले लगातार गिरावट के साथ में ही हमें ओवरऑल स्थिति देखने को मिल रही थी। अब देखिए किसी भी कंपनी का जो महत्वपूर्ण पार्ट होता है वो होता है उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न्स का पार्ट। यहाँ पे अगर प्रमोटर्स की स्थिति देखें तो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है लगभग 65.18% के आसपास दिखाई दे रही है, और पिछले तीन क्वार्टर के अंदर तो कोई चेंज नहीं देखने को मिल रहा था, उससे पहले इसके अंदर प्रमोटर्स खरीदारी करते हुए नजर आ रहे थे। दूसरी ओर अगर बात की जाए म्यूचुअल फंड्स की, तो म्यूचुअल फंड्स के द्वारा भी इस कंपनी के अंदर खरीदारी देखने को मिल रही है पिछले तीन क्वार्टर से, यानी कि अप्रैल, जून और सितंबर लगातार म्यूचुअल फंड्स जो पहले बिकवाली करते हुए नजर आ रहे थे, अब लगातार खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से अगर डीआईएस की बात करते हैं तो डीआईएस के द्वारा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे खरीदारी देखने को मिल रही है, लगभग आठ दशमलव पाँच पाँच परसेंट के आसपास होल्डिंग दिखाई दे रही है, जो कि पिछले वाले क्वार्टर में लगभग सात दशमलव पाँच तीन परसेंट के आसपास देखने को मिल रही थी। अब अगर एफआईएस की बात करें तो लगातार बिकवाली के मूड में दिखाई दे रहे हैं, आठ दशमलव छः नौ परसेंट के आसपास इस समय होल्डिंग देखने को मिल रही है, और अगर पिछले वाला क्वार्टर देखें तो दस दशमलव दो नौ परसेंट के आसपास होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही थी। अब बाकी बचे आप और हम रिटेल निवेशक, तो यहाँ पे देखा जाए तो लगभग चौदह दशमलव दो जीरो परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है, जो कि पिछले वाले क्वार्टर में लगभग तेरह दशमलव नौ पाँच परसेंट के आसपास थी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कुछ बढ़त हमें इसके अंदर देखने को मिल रही है। दोस्तों हाल फिलहाल में कोई ऐसी खबर जिसकी वजह से कहा जा सके कि स्टॉक के अंदर और भी तेजी के लेवल देखने को मिल सकते हैं। देखिए आज की जो खबर निकल कर आई है ये अभी अपडेट नहीं हुई है, लेकिन अगर उससे पहले की बात करते हैं तो चार घंटे पहले आज के दिन हमें एक खबर देखने को मिली थी और Vascon engineers shoot up 12% after receiving letter of award from Vedanta. तो देखिए वेदांता की तरफ से लेटर ऑफ अवार्ड यहाँ पे वेस्कॉन इंजीनियर्स को मिलता हुआ नजर आया, स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिली। दूसरा और ये है कि अगर सेंसेक्स के अंदर तेजी देखने को मिल रही है तो वेदांता का शेयर है हम लोग यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और कोई ऐसी खास खबर हमें इस कंपनी के अंदर नहीं देखने को मिली आज के दिन। तो ये जो खबर निकल कर आई है ये अभी लेटेस्ट है, यानी कि पाँच बजे के बाद में प्राप्त हुई है। तो एक्शन और रिएक्शन कल के दिन हमें स्टॉक मार्केट के अंदर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों भरपूर एक्शन आपको स्टॉक के अंदर इन दिनों देखने को मिल रहा है। बावन वीक हाई की बात करते हैं तीन सौ पचासी रुपये का लेवल, लो की बात करते हैं तो एक सौ तीस रुपये तक के लेवल आपको स्टॉक के अंदर देखने को मिले। अब देखिए आज तो बड़ा गेम इस कंपनी के अंदर हमें देखने को मिला, स्टॉक के अंदर जिस तरीके से हलचल देखने को मिल रही है। तो आज लगभग अड़तालीस लाख सत्रह हज़ार छः सौ बीस क्वांटिटी ट्रेड होती हुई नजर आई है। उसमें से जो हमें डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है लगभग ग्यारह लाख के आसपास है। तो परसेंटेज ऑफ डिलीवरेबल क्वांटिटी लगभग तेईस दशमलव एक छः परसेंट के आसपास निकल कर आ रही। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरा डेटाबेस हमने आपके सामने रखा। हो सकता है कि इसके अंदर कुछ कमी रह गई हो तो दोस्तों आप कमेंट करके हमें ज़रूर सजेस्ट कीजिएगा। साथ में दोस्तों बताना चाहूँ कि अगर आप नए हैं और डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप UPSTOX के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.